Good morning student, welcome to BVN e learning classes. तो स्टूडेंट, अभी हमने fifth lesson The Snake And The Mirror, सांप और दर्पण, ये लेसन की समरी पढ़ी थी और अब हम इसके question answer पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। First question, describe the doctor's house. Doctor के घर का वर्णन कीजिए। The doctor lived in a small rented room. जो डॉक्टर था वह किराए के छोटे से कमरे में रहता था। रेंटेड का मतलब होता है किराया का। It was an outer room of a house. यह एक मकान का बाहर वाला कमरा था। आउटर रूम, बाहर वाला कमरा, ऑफ ए हाउस, एक मकान का। It was not electrified. इसमें बिजली नहीं लगी हुई थी। It had two windows. इसमें दो खिड़कियां थी। The room had a gabled roof. कमरे की जो छत थी वह दोहरी ढलान वाली थी। गेबल्ड, दोहरी ढलान। It was supported on a beam over the wall. It was supported, supported का मतलब होता है टिका हुआ होना। यह टिकी हुई थी ऑन ए बीम, एक बीम के ऊपर, ओवर the wall, दीवार के ऊपर। यह दीवार के ऊपर एक बीम पर टिकी हुई थी। एबव this beam, इस बीम के ऊपर rat kept moving all time, हर समय चूहे हर समय घूमते रहते थे। Above this beam rats kept moving all time, हर समय इसके ऊपर यानी इस बीम के ऊपर चूहे घूमते रहते थे। Next, the doctor heard a noise. Doctor ने एक शोर सुना। Who was making the noise? शोर कौन मचा रहा था? And why did it stop suddenly? और अचानक यह बंद क्यों हो गया? It was the noise of rats. यह चूहों का शोर था। They were moving on the beam that supported the gable. और वे उस बीम पर घूम रहे थे जिस पर दोहरी ढलान वाली छत सपोर्टेड टिकी हुई थी। The noise stopped suddenly. अचानक शोर बंद हो गया। When the narrator opened the door, जब वर्णनकर्ता ने दरवाजा खोला। The rats got frightened and stop moving. चूहे डर गए एंड स्टॉप स्टॉप्ड मूविंग, और उन्होंने हिलना बंद कर दिया।
Next, what two important decision did the doctor take? Doctor ने कौन से दो महत्वपूर्ण निर्णय लिए? While he was looking into the mirror, जब वह दर्पण में देख रहा था। The doctor decided, doctor ने निर्णय किया, टू शेव डेली, कि वह रोजाना शेव करेगा अर्थात दाढ़ी बनाएगा, एंड ग्रो ए थिन माउथ, और वह पतली सी मूछ उगाएगा। ही होप्ड that, वह यह समझता था, he would thus look more handsome, कि वह इस तरह अधिक सुंदर प्रतीत होगा। ही आल्सो डिसाइडेड, उसने यह भी निश्चय किया, to marry a women doctor, कि वह एक महिला डॉक्टर से शादी करेगा, who had plenty of money, जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा हो, and a good medical practice, और उसे एक अच्छी मेडिकल प्रैक्टिस हो। Practice. Next, what happened to the doctor while he was sitting in his chair? Doctor को क्या हुआ जब वह अपनी कुर्सी पर बैठा हुआ था? The doctor heard a dull noise. Doctor को एक हल्की सी आवाज सुनाई दी। It was the noise of something falling from above. यह किसी चीज के ऊपर से गिरने की कोई आवाज थी। He turned to see what it was. वह यह देखने के लिए मुड़ा यह क्या था, वह क्या था। A fat snake was wriggling over the back of his chair. एक मोटा सांप उसकी पीठ की कुर्सी की तरफ सरक रहा था, रेंग रहा था, wriggling. It landed on the doctor shoulder. यह डॉक्टर के कंधे पर आ गया। Then it coiled itself round the doctor's left arm above the elbow. फिर उसने डॉक्टर की बाईं बाजू की तरफ कोहनी के ऊपर से कुंडली लगा ली। Next, is there a similarity between the doctors and the snake? क्या डॉक्टर और सांप में कोई सिमिलरिटी माने समानता है? If so what is it? यदि है तो क्या है? There is one point of similarity between the doctor and the snake. Doctor और सांप के बीच में जो समानता की एक बात है, बोथ ऑफ देम, दोनों, लव ब्यूटी, दोनों सुंदरता से प्रेम करते हैं। Both of them enjoy to look at themselves in the mirror. दोनों को दर्पण में देखने पर आनंद मिलता है। The doctor looks into the mirror, doctor दर्पण में देखता है, एंड थिंक्स he is handsome, और सोचता है कि वह सुंदर है। ही पिक अप कॉम्ब, वह कंघे को उठाता है, and run it through his hair, और अपने बालों में घुमाता है। He looks into the mirror and smile, वह शीशे में देखता है और मुस्कुराता है। ही थिंक्स, वह सोचता है, he has an attractive smile, कि वह एक आकर्षक मुस्कुराहट रखता है। He decides to wear this smile always on his face, वह इस मुस्कान को अपने चेहरे पर सदा बनाए रखने, बनाए रखना चाहता है। The behaviour of the snake is almost similar. Behaviour का मतलब होता है व्यवहार, ऑफ the snake माने सांप का, जो सांप का व्यवहार है वह भी लगभग ऐसा ही है। It has coiled itself around the doctor's arm, उसने डॉक्टर के बाजू के गिर्द कुंडली लगाई होती है। It happens to look into the mirror, अचानक वह दर्पण में देखता है। It happens to look into the mirror. It seem to like its image, ऐसा लगता है जैसे उसे अपनी इमेज शकल पसंद आ गई। एट वंस, तुरंत, it creeps on to the table, अचानक वह रेंग कर, क्रीप्स का मतलब होता है रेंगना, ऑन टू द टेबल, अचानक वह रेंग कर मेज पर आ जाता है। It moves towards the mirror, यह दर्पण की तरफ बढ़ता है। It wants to have a closer look, look at itself, वह स्वयं को और ज्यादा समीपता से देखना चाहता है। सेज the doctor, doctor कहता है, it was a snake, यह एक सांप था, which was taken with its own beauty, जो अपनी सुंदरता पर मोहित हो गया, जो अपनी सुंदर, सुंदरता को चाहता है। सो इसलिए, so was the doctor himself, doctor भी ऐसा ही था। So was the doctor himself, doctor स्वयं भी ऐसा ही था। Thank you.